Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के वीडियो में मैं बहुत हल्का फुल्का खाना आपको बताने जा रही हूँ। एक ऐसी लंच की रेसिपी जो बहुत ही लाइट है। तो कई बार हम बाहर से खाते हैं और बहुत ही हैवी हो जाता है। और अगर आपको कुछ हल्का खाने का मन हो तो इस तरह से आप रेसिपी बना सकते हैं। ये बहुत ही लाइट है और हेल्दी भी है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप ले लिया है और इस कप में मैं राइस डाल देती हूँ और राइस के साथ मैं छिलके वाली मूंग दाल इसमें डाल दूँगी। तो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार क्वांटिटी सेट कर सकते हैं। आप किसी छोटे बाउल में भी इसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो मूंग दाल और चावल का रेशो है, वो टू रेशो वन है। इसका मतलब अगर आप एक हिस्सा मूंग दाल ले रहे हैं तो दो हिस्से चावल के ले लीजिए। तो इस तरह से ये जो हरे मूंग दाल की मैं खिचड़ी बनाने जा रही हूँ, फ्रेंड्स, ये बहुत ही हेल्दी है और स्वादिष्ट तो बनेगी ही। तो इस तरह से एक हिस्सा मूंग दाल का और दो हिस्से चावल के आप ले लीजिए और इस तरह से आप इसे मिक्स कर लीजिए। और मिक्स करने के बाद इसे हम वॉश करेंगे। तो दो से तीन पानी लेकर के आप इसे धो लीजिए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है और इसे हाथ से थोड़ा इस तरह से मसल के साफ़ कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने दो से तीन पानी लेकर के चावल को धो लिया है। और अब यहाँ पर मैंने रख दिया है प्रेशर कुकर और फ्लेम को ऑन कर दिया है। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच ऑयल डाल दिया और एक चम्मच जीरा मैंने इसमें डाल दिया है। और जीरा तड़क जाने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी मूंग दाल और चावल। इसका मैंने पानी निकाल दिया है और अब ये मैं इसमें डाल दूँगी। और फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी हमें डबल डालना है, यानी जितना हमने मूंग दाल और चावल लिया है उससे डबल पानी मैं इसमें डाल दूँगी। और उसके साथ मैं डालूँगी इसमें नमक। तो आप देख सकते हैं जितना मूंग दाल और चावल मैंने लिया था उसका डबल पानी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। और अब मैं इसमें डालूँगी नमक।
तो स्वाद के अनुसार नमक आप इसमें डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच के करीब नमक डाल दिया है और इसे मिक्स करके एक बार आप टेस्ट कर लीजिए। अगर आपको नमक कम लगता है तो आप थोड़ा सा नमक और ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद मैं इसका ढक्कन लगा दूँगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फ्लेम को हाई रखेंगे। और अब मैं इसका ढक्कन लगा दूँगी और तीन विसल आने पर फ्लेम को मैं ऑफ़ कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, ये जो मूंग दाल की खिचड़ी आज हम बनाने जा रहे हैं, ये बहुत ही हेल्दी होती है। अगर आप बहुत ही हैवी खाना खा के कभी-कभी हल्का खाना खाना चाहते हो तो आप ये मूंग दाल खिचड़ी ज़रूर बनाएँ और बच्चों के लिए तो ये ज़रूर बनाएँ। ये बहुत ही हेल्दी होती है और वीक में एक बार तो इसे ज़रूर बनाइए। छिलके वाली मूंग दाल बहुत ही हेल्दी होती है, आप इसे किसी भी रूप में खाएँ। और छिलके वाली मूंग दाल की और भी बहुत सारी रेसिपीज़ हैं जो आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर लगभग तीन विसल आ चुकी हैं। मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है और लगभग पाँच मिनट के बाद मैं ये ढक्कन खोल रही हूँ। तो ध्यान रखें, ढक्कन को एकदम ना खोलें। विसल आने के बाद पाँच मिनट के बाद आप ढक्कन खोलें। तो फ्रेंड्स, देखिए कितनी स्वादिष्ट और कितनी बढ़िया मूंग दाल की खिचड़ी बनकर तैयार हो गई है। अब इसे मैं एक साइड पर रख दूँगी और अब हम बनाएँगे टमाटर की चटनी, जो इस खिचड़ी के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली है। तो चलिए अब बनाते हैं टमाटर की चटनी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ टमाटर ले लिए हैं और एक टुकड़ा अदरक का ले लिया है और दो हरी मिर्च ले ली है। अब इन सबको हमें ग्राइंड करना है, इसका पेस्ट तैयार करना है। तो इसे मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है और छोटे टुकड़ों में काट कर इसे मैंने ग्राइंडर जार में डाल दिया है और अब मैं इसे पीस लूँगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसे कवर कर दिया है और इसे मैंने पीस लिया है।
अब यहाँ पर मैंने एक पैन रख दिया है, फ्लेम ऑन कर दिया है और ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने के बाद मैंने इसमें जीरा डाल दिया है। तो आधा चम्मच के करीब इसमें आप जीरा डाल दीजिए और एक पिंच हींग भी आप इसमें डाल दीजिए, उससे इसमें टेस्ट आ जाएगा। और इसके बाद ये जो पेस्ट हमने तैयार किया था टमाटर का, इसे मैंने इसमें डाल दिया है। और इस स्टेज पर फ्लेम को लो रखेंगे और अब फ्लेम को हाई कर देंगे। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी। तो फ्रेंड्स, इसमें ज़्यादा पानी न डालें, आधा कप के करीब इसमें पानी डाल दें और फ्लेम को हाई कर दें और इसे पकने के लिए रख दें। तो फ्रेंड्स, तीन से चार उबाल आने तक इसे हमें हाई फ्लेम पर पकाना है। और अब इसमें हम थोड़े से मसाले डालेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है और अब कुछ मसाले डाल रही हूँ। यहाँ पर मैंने भुने जीरे का पाउडर, गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा सौंफ पाउडर डाल दिया है। फ्रेंड्स, इसमें सौंफ का पाउडर ज़रूर डालें, उससे इसका टेस्ट और भी बढ़कर आएगा। अगर आप अदरक लहसुन खाते हैं तो इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दीजिए, जिससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। फ्रेंड्स, इस तरह की चटनी बनाकर आप हफ्ते तक रख सकते हैं। एक हफ्ते तक आप इसको बना करके फ्रिज में रख दीजिए, ये ख़राब नहीं होगी। तो कभी भी जब आपके पास खाली समय हो, आप ज़्यादा मात्रा में टमाटर लेकर इस तरह की चटनी बना करके अगर रख देंगे तो वो एक हफ्ते तक ख़राब नहीं होगी। और जब इसे यूज़ करना है, फ्रिज में से निकालिए, गर्म करिए और यूज़ कर लीजिए। और इस तरह की टमाटर की चटनी बनाकर आप सब्ज़ी में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने इसे बना करके एक कांच के जार में स्टोर कर लिया और फ्रिज में रख दिया तो आप हफ्ते भर तक इसे यूज़ कर सकते हैं। चाहे आप चटनी के रूप में यूज़ करिए या सब्ज़ी में भी टमाटर की प्यूरी के रूप में इसे डाल सकते हैं। अब इसे तीन से चार उबाल आने तक हाई फ्लेम पे रखेंगे। लगभग पाँच से छः मिनट तक इसे अच्छे से पकाएंगे और फिर लो फ्लेम पर भी इसे तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। अच्छे से पक जाने पर इसका पानी थोड़ा कम हो जाएगा और ये थोड़ी सी गाढ़ी होने लगेगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर इसे पकाते हुए लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं और ये थोड़ी थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। यदि आप चाहें तो इसमें एक दो हरी मिर्च भी काट कर डाल सकते हैं। और अब इसे पकते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं तो मैं फ्लेम को लो कर दूँगी और दो से तीन मिनट तक और पका लूँगी। और दो से तीन मिनट के बाद मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी। फ्रेंड्स, ये चटनी आप बनाकर ज़रूर रखिए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद भी है और समय की बचत भी इससे होती है। खाली समय में आप इसे बनाइए और जब आपको किसी भी चीज़ में यूज़ करना है, किसी सब्ज़ी में यूज़ करना है तो भी आप इसका एक चम्मच लेकर के सब्ज़ी में यूज़ कर सकते हैं। आपको टमाटर काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी गाढ़ी हो गई है ये। तो टमाटर की चटनी बनकर रेडी है और तैयार है हमारा लंच, हल्का फुल्का, बहुत ही स्वादिष्ट। तो फ्रेंड्स, आप भी ट्राई करिए ये रेसिपी और ऐसी ही आसान रेसिपीज़ के साथ मिलती हूँ अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.